नमस्कार दोस्तों मैं हूँ गगान नवार आज की इस वीडियो में बात कने वाले हैं ABS के बारे में वैसे तो अल्रेडी काफी सारे लोग जो है ABS पे वीडियो बना चुके हैं लेकिन सारी की सारी theoretical वीडियो थी मैं इस वीडियो में आपको demonstrate भी करूंगा और practically ABS जो है हम road पे test भी करेंगे तो चलिए पहले आपको starting में आपको समझा हैता हूं कि ABS का mechanism सारा काम कैसे करता है इसको में demonstrate अपनी bike से कर रहा हूं प्रेक्स में क्या होता है wires नहीं होते हैं यहांपर क्या होता है brake lines होती है यहां पर देखो brake जो है इसे cylinder से cylinder से होती हुई यह brake lines जो है यह देखिये यह जो brake lines है यह जाते है सीधी एक unit में और एट एंड यह brake lines जो है वो यहां से निकल के आ रही है इस master cylinder में अब यह master cylinder जो है यहां पे brake pads लगे होते हैं वहां से यह brake lines जो है अपना सारा brake oil जो है उसका pressure release करती है I don't think आप देख पा रहे होंगे लेकिन वहां पे brake pads होते हैं यहां से दिखाने की मैं आपको कोशिश करता तो यहां पे brake pads होते हैं और यह brake pads जो है यहां pressure डालते हैं इस rotor पे इस डिस्क पे और इस डिस्क पे pressure डालने के कारण जो है brake लग जाते हैं आपकी गाड़ी की जो tire है wheel जो घूम रहा है उसको धीरे धीरे यह कम कर देता है speed उसकी कम कर देता है अभी यहां क्या होता है जब भी ABS लगाया जाता है तो यह brake यहां से जो आप brake force लगा रहे हैं वो brake wire से होता हुँआ सीधा master cylinder में नहीं जा रहा है वो पहले जाता है एक unit में यह एक unit जो है RTR में यहां लगी होती है इस unit का नाम है ECU unit या और भी कुछ से कहते हैं तो मुझे perfectly नहीं पता लेकिन मैं ECU ही देखा है जहां पर भी rapper किया गया है यह unit गाड़ी के दौनों wheels की speed monitor करती है अगर dual channel ABS है तो dual channel का मतलब आगे और पीछे दौनावाल tires में तो speed कैसे monitor करती हो बताता हूँ यह जो brake line इसके साथ आप जो यह wire देख रहे हैं य यह wire यहां से connected है यहां पर और यह यहां पर आपको पीछे से मैं दिखाता हूँ अगर आप यह teeth type को structure देख पा रहे हैं यह जो देखिए यह structure आप देख पा रहे हैं यह गुमती रहती है continuously wheels के साथ साथ और इसकी मदद से यह speed detect करते हैं और ECU तक पहुंचाते हैं अब ECU त रगी है जब ही मैं इसे on करूंगा तो अब देखिए यह light blink करेगी जब तक यह light blink कर रहे है तब तक ABS on नहीं हुआ है यानि कि ABS testing mode पे है और लगभग 7-8 से 10 km पर आप इस speed तक जब तक आप गाड़ी नहीं चलाएंगे तब तक यह blink करते रहेगी अब लिंक करने का मतलब है गाड़ी का ABS अभी टेस्ट हो रहा है दौनों टायर से speed जो है वो ली जा रही है अब एक वार ABS on होने के बाद ABS continue से दौनों टायर की speed monitor करता है अब मानलो आप चल रहे हो गाड़ी की 50 km पर आप स्पीड है 50 km पर आप की speed पे अगर आप गाड़ी क speed तो इसका मतलब ABS को पता चल जाएगा कि हाँ अब गाड़ी के wheels जो है वो लॉक हो गए इतनी जल्दी 50 से 0 नहीं आ सकती है तब वो क्या करता है कि आपके द्वारा लगाया गया जो brake का pressure है उसे हलका सा वापिस reverse कर देगा जैसे मानलो मैंने इतना brake लगाया है तो इतना reverse कर कर देगा और जो wheels पर प्रेशर पड़ रहा है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा अब जहान रखिए यहां पर कई लोग कह देते हैं कि brake लग रहे हैं चूट रहे हैं लग रहे हैं चूट रहे हैं ऐसा नहीं होता है ब्रेक हमेशा लगे हो रहते हैं ABS कभी भी ब्रेक को पूरी तर रिलेज नहीं करता है वो थोड़ा सा प्रेशर कम कर देता है अभी पैड पूरी तर से चिपक रहे हैं वो थोड़े से दूर हो जाएंगे प्रेशर बनाया रखेंगे जैसे कि फिर से एक्जांपल में यही सबसे बेस्ट एक्जांपल यही कि माल दो इतना प्रेशर तो इस प्रेशर के इस फ्लक्टूइशन के करन जो वील है वो लॉक नहीं होता है और वील लॉक नहीं होने के कई फायदे है अब यहाँ पे आप पूरा डेमोंस्ट्रिशन देखते रही है जो मैंने वीडियो बनाइए वह और उसके साथ साथ मैं आपको बताता जाता हूं कि ABS के फायदे और नुकसान क्या है जी हाँ कहीं लोग नुकसान देखके चौक जाएंगी कि अच्छाए ABS के नुकसान भी है जी हाँ विल्कुल ABS के नुकसान भी है दौनों बाइक्स और कार्स के लिए शुरू करते हैं फायदों से गाड़ी जो है handle mode सकते हैं cars में भी यही system है एक बार brake लगाने के बाद अगर tired jam हो जाए तो आप गाड़ी की direction नहीं change कर पाएंगे अगर jam हो गया तो लेकिन ABS jam होने नहीं देता है brake wheels को और आप direction change कर पाते हैं दूसरी चीज ब्रेकिंग distance reduce करता है definitely करता है और उसके बाद में अगली जो चीज है वो ही है कि आप balance lose नहीं करते हैं अगर आप bike पे हैं तो एकदम से आप bike में हैं एकदम से आपने brake लगाए तो कोई balance lose नहीं होगा क्योंकि brake wheel lock ही नहीं कर पाएंगे तो आपका गाड़ी रुख जाएगी balance lose नहीं होगा और आप आराम से steadily गाड़ी को रोख पाएंगे एक चीज जो यहाँ पे सबसे ज़्यादा beneficial लगता है मुझे ABS का वो है इसकी बरसात में जो utility है वो range में आप ABS को ABS वाली bike जो है उसको इतना आराम से इतना confidence के साथ चला पाते हैं कि आप बाइक अभी देखिए पूरी गंदी हो रखी है और गंदी होने का कान ही है कल जब बारिश होई थी तब एक चोटी सी 200-300 km की में राइड करके आया था और पूरी बारिश में मुझे काई भी ऐसा फील नहीं हुआ कि ब्रेक लगाने से बाइक जो है वो बैलेंस बिगर जाएगा वगरा वगरा ऐसा कुछ नहीं फील हुआ बहुत कॉन्फिदेंस के साथ आप ड्राइव कर सकते हैं और सबसे अच्छी बात इसकी मुझे यही लगती ABS की रेंस वाली उसके बाद आप बात करते हैं डाउनसाइड्स की जी यहां ABS के डेफिनेटली डाउनसाइड्स है सबसे ज़्यादा डाउनसाइड्स जो है वो आपको देखने को मिलता है मिट्टी और बहुत ज़्यादा ग्रेवल हुआली सर्फिस पे इसलिए ABS को आफ रोडिंग में हमेशाँ बंद कर दिया जाता है जब भी आप आफ रोड जा रहे हों तो ABS को बंद कर दिया जाता है उसका कारण मैं आपको बताता हूँ जब भी आप गाड़ी के ब्रेक लगाएंगी ABS वील को लॉक नहीं होने देगा लॉक नहीं होने के गाड़ी जो है वो फ्रिक्शन बहुत कम होता है मिट्टी वगरा में ठीक है तो वील बार बार लॉक होने कोशिश करेंगे तो आपका ब्रेक प्रेशर बहुत कम हो जाएगा इतना कम कि ब्रेकिंग डिस्टेंस दबल से भी जादा हो जाएगी तो उस सिच्वेशन में ABS नहीं होने पर कैसे काम करेगा वो मैं आपको बताता हूँ क्योंकि ABS नहीं है तो गाड़ी के वील हुए लॉक और लॉक होने के बाद क्या होता है टायर के आगे थोड़ी थोड़ी मिट्टी जमा होने लग जाएगी और वो मिट्टी खोदने लग जाएगा टायर मिट्टी खोदने वाज सिच्वेशन में थोड़ा ज़ादा आपके पास स्रिक्शन बढ़ जाएगा सामने की तरफ थोड़ा जो है रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा क्योंकि मिट्टी जमा हो यह टायर के सामने की तरफ तो इस कारम से थोड़ी सी डिस्टेंस जो है वो बैटर रहती है ओफ रोडिंग में बात कर रहा हूं है यानि की पूरी तरफ मिट्टी जैसे की यह आप मिट्टी देख पा रहे हैं ऐसी मिट्टी में जो कि डिग हो जाती है आराम से वैसी मिट्टी में या फिर बहुत जाद अग्रेवल ने लेकिन यह जो सर्फेस है जाए सिमेंट पर हलकेल की मिट्टी है इस सिच्वेशन डेफिनेटली एबियस ही बेटर काम करेगा नौन एबियस पाइक इतने बेटर काम नहीं कर पाएगी तो यह एक इसका डाउंसाइड ज़रूर है कई कार जो आती है इंडिया में उनमें यह सिस्टम नहीं होता कि अबियस आफ कर सकते हैं अब बात करते हैं कई लोग पूसने के सर अब मैंने तो बिना अबियस वाली कार या बाइक खरी ली अब मैं लगवा सकता हूं क्या उसे हैं दोस्तों इंडिया में यह अभी चीज पॉसिबल नहीं है हाँ जैसे कि आटिया की ABS Assembly है कुछ लोग निकालके किसी और गाड़ी में जोड सकते हैं लेकिन फिर उतनी सेफ नहीं होती बॉश जो है एक कंपनी है वो ट्राय कर रही है काफी टाइम से कि हाँ ABS जो है वो रेट्रोफिट भी किया जा सके बाद में आफ्टर मार्केट भी लगा सके लेकिन मैनिफे इसे समझा दिये है और आपको समझ में आ गया अगर फिर भी ABS के बारे में कोई डाउट रह जाता है तो आप बिल्कुल कमेंट सक्षिन में पूछ सकते हैं मैं उसे आंसर कर दूँगा और उमीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा क्योंकि मैंने का भी म पहनिए सुरक्षित चलिए धन्यवाद